जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SGSTUDY पे। दोस्तों, एयरफोर्स की तरफ से बम्पर भर्ती आप लोग के लिए आ गया है। इस वीडियो में आप लोग को हम बताएंगे कौन-कौन से बंदे इस भर्ती को देखने के लिए एलिजिबल होंगे, क्या-क्या इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशन रखा गया, एज क्या रखा गया, इसमें सैलरी क्या होगा, ए टू जेड जानकारी इस वीडियो में आप लोग को देने वाला हूं। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। सबसे पहले आप लोग देखोगे तो इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ऑफिशियल Notification निकाला गया है, जिसमें कि अगर आप लोग इंडियन सिटीजन हो तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, या आप लोग गोरखा यानी कि नेपाल से हो फिर भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। ठीक है, आप लोग का ये जो भर्ती होगा एक ओपन रैली के तहत भर्ती होने वाला है। 3 जुलाई से लेकर 12 जुलाई के बीच में आप लोग का ये भर्ती चलेगा। ठीक है, ये airforce Y group non technical, जिसमें कि मेडिकल असिस्टेंट और, और यहाँ पर आप लोग को, अ, देखने को मिला है। ठीक है, ये जो होगा आप लोग का, अ, अ, एयरफोर्स चंडीगढ़ के लिए ये भर्ती निकाला गया है। और आप लोग कहीं से भी ऑल इंडिया कहीं से बिलोंग करें इस फॉर्म को फिलअप करोगे भी सब कुछ आप लोग यहाँ पर दिखेगा। सबसे पहले आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएगा एक में Indian air force offer opportunity for male Indian और गोरखाज जो कि नेपाल से बिलोंग करते हैं, और स्टेट ऑफ पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और उसके बाद जम्मू कश्मीर, ठीक है, Chandigarh and Ladakh to be airman to Y group medical trade और रिक्रूटमेंट यहाँ पर बेस, यहाँ पर रिपेयर डिपोट एयरफोर्स चंडीगढ़ आप लोगों को देखने को मिलता है। कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि ये ऑल ओवर मतलब कि इंडिया के लिए नहीं है, मतलब हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो स्टेट का नाम लिया गया वो उसी स्टेट के बच्चे इस भर्ती को देख पाएंगे। कौन कौन से स्टेट है तो पंजाब है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, ठीक है, उसके बाद जम्मू कश्मीर है, उसके बाद चंडीगढ़ है और लद्दाख है, और बाकी जो नेपाल से बिलोंग कर रहे हैं गोरखास वो भी देख सकते हैं। ठीक है, तो इतने लोग इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। बात करते हैं सबसे पहले भर्ती की डेट का, तो 3 जुलाई 2024 से लेकर 12 जुलाई 2024 के बीच में इस डेट चलने वाला है। इसमें दो ट्रेड होगा, एक होगा आप लोग का वाई ग्रुप जिसमें कि मेडिकल असिस्टेंट होगा, और वाई ग्रुप जिसमें मेडिकल असिस्टेंट जो होगा जो होल्डिंग डिप्लोमा कर रखे होंगे या बीएससी इन फार्मेसी में कर रखे होंगे तो उनके लिए होगा। ठीक है, इसमें जो होगा सबसे पहले आप लोग का physical fitness test, written test होगा, एडेबिलिटी टेस्ट 2 और मेडिकल अपॉइंटमेंट आप लोग का होने वाला है। All district of state Punjab, Himachal Pradesh, Uttarakhand, UT of Jammu and Kashmir, Chandigarh and Ladakh, मतलब कि इतने स्टेट के सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट के बच्चे क्या कर सकते हैं, भर्ती को देख सकते हैं। ठीक, अब आते हैं हम लोग सबसे पहले इसका फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो इसका फॉर्म जो है मेरे भाई 12 मई से इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग को रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के बाद मेरे भाई आप लोग देख सकते हो 5 जून लास्ट डेट रखा गया है, बारह, अ, बाईस मई से 5 जून। तो इसके बीच में आप लोग, अ, रजिस्टर कर देना। रजिस्टर जिसका हो जाएगा सक्सेसफुली, उसके बाद आप लोग एडमिट कार्ड के लिए वेट करना पड़ेगा। ठीक है, आगे देखो नीचे आते हैं, the selection is not for selection as commission officer, उसके बाद पायलट्स, नेविगेशन और अग्निवीर वायु, ठीक है। अब आते हैं नीचे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, तो आप लोग का जो होगा marital status and date of birth जो होगा आप लोग का क्या होने वाला है वो चीज़ आप लोग देख लो। सबसे पहले मेडिकल असिस्टेंट फॉर क्लास ट्वेल्थ के लिए, जिसमें कि आप लोग का 2 जनवरी 2004 से लेकर 2 जनवरी 2008 के बीच में आप लोग का डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। और मेडिकल असिस्टेंट ट्रेड जिसमें कि आप लोग का डिप्लोमा या बीएससी इन फार्मेसी कर रखे हो तो उनका 2 जनवरी 2001 से लेकर 2 जनवरी 2001 से लेकर 2 जनवरी 2006 के बीच में आप लोग का डेट ऑफ बर्थ रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर एक और चीज़ लिखा गया है 2 जनवरी 2001 से लेकर 2 जनवरी 2004, ठीक है। बहुत डेट यहाँ पर मतलब कि दोनों डेट को इंक्लूड किया गया है इसके अंदर, वो चीज़ बताया गया है। तो इतना डेट ऑफ बर्थ है तो आप इजीली इस फॉर्म को फिलअप कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं। बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप लोग का बारहवीं पास आप लोग का होना ज़रूरी है। और बारहवीं में भी आप लोग के पास फिजिक्स होना चाहिए, केमिस्ट्री होना चाहिए और बायोलॉजी और इंग्लिश होना चाहिए। अगर इतना सब्जेक्ट है ट्वेल्थ वाले क्लास में तब जाकर आप फॉर्म को फिलअप कर पाओगे। और उसमें भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और इंग्लिश में भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर इतना मार्क्स है तो इस फॉर्म को फिलअप कर पाओगे, नहीं तो नहीं फॉर्म फिलअप हो पाएगा। दूसरा में कि अगर आपने टू ईयर का कोई भी वोकेशनल कोर्स किया है या नॉन वोकेशनल सब्जेक्ट जैसे कि physics, chemistry, biology, English from education board, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्टेट यूटी में कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क्स और फिफ्टी परसेंट क्या होना चाहिए, इंग्लिश में होना चाहिए, वो चीज़ लिखा गया, ठीक है। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा नीचे आते हैं और यहाँ पर आप लोग देखोगे तो candidate with diploma BSc in pharmacy, अगर फार्मेसी कर रखे हो बारहवीं के बाद तो आप लोग का फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तो होगा ही भाई, इंग्लिश तो होगा ही, उसमें पचास पचास परसेंट नंबर चाहिए, ठीक है। और इन एडिशनल डिप्लोमा या बीएससी का जो भी सर्टिफिकेट है वो लगेगा, उसमें कम से कम आप लोग का पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए, ठीक। तो वो चीज़ आप लोग का होगा। तो ये एक स्पेशल भर्ती फार्मेसी के तहत देखोगे उसका अलग होगा, ठीक है, दोनों का वैकेंसी अलग अलग होगा, ये चीज़ को आप लोग याद रखना। अब लोग हम थोड़ा सा नीचे आते हैं और इसमें आप लोग का डोमिसाइल लगेगा। तो सबसे पहले आप लोग डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवा लेना। अगर पंजाब से हो तो पंजाब का निवास प्रमाण पत्र लगेगा, चंडीगढ़ से हो तो चंडीगढ़ का निवास प्रमाण पत्र, और ये नहीं रहेगा तो फिर आप लोग का रैली भी समझ लो कि नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवाना है। डोमिसाइल कहाँ का होना चाहिए, किस किस ऑफिसर का अथोराइज होना चाहिए, वो सब कुछ यहाँ पर बताया गया है। तो सेंट्रल लेवल का आप लोग का डोमिसाइल बनेगा, वो चीज़ आप लोग देख सकते हो। अ, मैं ये नेक्स्ट वीडियोज़ में इस पर बात करूँगा या टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो टेलीग्राम पर आप लोग ज्वाइन नहीं करो, ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या सर्च करना टेलीग्राम पे जाके SGSTUDY और आप लोग ज्वाइन हो सकते हो, ठीक। अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा नीचे, मेडिकल स्टैंडर्ड में एक एक सौ बावन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हाइट चाहिए, ठीक है, पाँच सेंटीमीटर आप लोग चेस्ट वेट जो होगा आप लोग का हाइट के अनुसार लिया जाएगा, हियरिंग पावर छः मीटर आप लोग का ये चीज़। तो ये मेडिकल के बारे में आप लोग देख लेना, कुछ ज़्यादा कुछ तो है नहीं मेडिकल में। बॉडी टैटू के बारे में बताया गया। अब थोड़ा सा हम इधर आते हैं और इधर देखते हैं और क्या चीज़ आप लोग को बताया गया, ठीक है।
तो जो ओनली सी कैंडिडेट जो है वो मतलब कि बाल लंबे लंबे, दाढ़ी ये सब रख सकते हो, वो चीज़ आप लोग को बताया गया है। अब देखो राइटिंग मटेरियल में आप लोग का जब एग्ज़ाम चलेगा मेरा भाई, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देना कि आप लोग का provisional admit card, pencil, eraser, sharpener stick, ये ब्लू बॉल पॉइंट पेन, ये सब आपको कैरी करना है। ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, मार्कशीट, ये सब सब कुछ क्या क्या लगेगा ये सब कुछ मैं अभी बाद में बताऊंगा, ठीक। अब आते हैं थोड़ा सा नीचे आते हैं, इसमें देखो consent form physical fitness test के लिए, तो ये वाला आप लोग निकलवा लेना और ये वाला निकलवा के आप लोगों को क्या करना है, फिलअप कर लेना है, क्योंकि फिजिकल चलेगा तो उसमें ये चीज़ आप लोग का खोजा जाएगा। टर्म एंड कंडीशन की बात करते हैं तो आप लोग का संतावन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर इनरोलमेंट और इनिशियल पीरियड ट्वेंटी ईयर्स और आप लोग extend of the fifty seven year, ठीक है, in condition of basic phase training, ठीक। तो ये चीज़ आप लोग को बताया गया। अब थोड़ा सा हम नीचे आते हैं, इसमें एक चीज़ और हम देखेंगे कि इसमें जो है अग्निवीर वाला सिस्टम लागू है या नहीं है, ठीक है। तो एक चीज़ में हम देख लेते हैं, नहीं भाई ये अग्निवीर के तहत भर्ती नहीं, ये परमानेंट भर्ती है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है मेरे भाई कि आपको इसमें परमानेंट भर्ती देखने को मिल रहा है। 1.6 किलोमीटर करनी सात मिनट में कंप्लीट करने हैं, ठीक है, और इक्कीस ईयर वर्ष का है तो और साढ़े सात मिनट में आप लोग का इक्कीस से एबव हो, तो वो सब कुछ आप लोग यहाँ पर देखना। रिटन टेस्ट में क्या क्या होगा आप लोग का हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला है रिटन टेस्ट, ठीक है, बाई बाइलिंगुअल पेपर होगा, ठीक है। ओ एम आर सीट भी आप लोग को मिलेंगे और पैंतालीस मिनट के पेपर होंगे, बीस इंग्लिश के होंगे और वही रागा का जो होता है तीस क्वेश्चन, वो चीज़ आप लोग का मतलब कि वाई ग्रुप की तरह सेम रहेगा मेरे भाई। और यहाँ पर आप लोग candidate to qualify in each paper separately, मतलब कि सारे पेपर को पास करने पड़ेंगे, एक नंबर सही पे है और मतलब कि गलती करते तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नंबर काटे भी जाएंगे। एबिलिटी टेस्ट टू जो होगा मेरे भाई वो चीज़ आप लोग का मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा, वो चीज़ आप लोग को यहाँ पर बताया गया, ठीक है। अब आता है तो थोड़ा सा नीचे आते हैं, ठीक है, और नीचे आने के बाद हम देखते हैं थोड़ा सा ये चीज़ आप लोग को और, और क्या आगे बताया गया, ठीक है। तो यहाँ पर अभी पीएसएल के बारे में बताया गया कि ग्यारह नवंबर को आप लोग का पीएसएल जारी हो जाएगा दो हज़ार चौबीस में, ठीक है। और अब फिलहाल कुछ और देखते हैं, मतलब कि यहाँ पर आप लोग देखोगे तो कोविड नाइन्टीन का इंस्ट्रक्शन का पूरा पालन करना है। और इंटेक वन बाई दो हज़ार पच्चीस बैच के लिए जो लिस्ट चालू होगा अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार उसमें ही आप लोग का आ जाएगा कॉल अप लेटर, ठीक है, उन लोग के साथ ही। तो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा वेरिफिकेशन, सबसे पहले तो वेरिफिकेशन एबिलिटी, जिसमें कि आप लोग के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो भी टेंथ ट्वेल्थ के वो सब चेक किए जाएंगे। अगर आपने एनसीसी किया है तो ज़रूर लगाना सर्टिफिकेट, उसके बेनिफिट आप लोग को देखने को मिल जाएंगे। डिप्लोमा के हो तो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट आप लोग के लगेंगे। अगर आपके पापा और भाई या कोई भी है तो मतलब कि एयरफोर्स का जो एक होता है सर्टिफिकेट बनता है वो बनवा रखे हो तो वो दिखाना नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। वही सब चीज़ें आप लोग का वेरिफिकेशन होगा, वो सब चीज़ आप लोग को बताया गया सिलेक्शन प्रोसीजर में, ठीक है। एग्जाम भी होंगे सेम टू सेम। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सैलरी होगा मेरे भाई चौदह हज़ार छः सौ और फिर आप लोग का क्या होगा कि सैलरी फिर बढ़ेगा, छब्बीस हज़ार नौ सौ तक पर मंथ आप लोग का जाने वाला है, ठीक है। इससे ज़्यादा भी जाएगा जब रैंक बढ़ेगा तो। तो एक चीज़ इसमें ये अच्छा चीज़ मुझे लगा मेरे भाई कि ये जो भर्ती है ना अग्निवीर के तहत नहीं है, ये एक परमानेंट भर्ती है। आप लोग यहाँ पर ध्यान रखना, क्या है, परमानेंट भर्ती। और ये मेडिकल वाला है मेरे भाई, तो बहुत अच्छा ऑप्शन है एयरफोर्स ज्वाइन करने का। जिसके पास भी मेरे पास ट्वेल्थ में बायोलॉजी ले रखे हो, ठीक है, साइंस में, और आप लोग फिफ्टी परसेंट है तो इस फॉर्म को ज़रूर भरना, ठीक है, इन स्टेट से बिलोंग करते हो तो। बाकी और भी स्टेट की भर्ती कब आएगा मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा चैनल पे, तो चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी वीडियो के लिए। बाकी नेवी एम आर और एस एस आर का क्लास कंटिन्यू चल रहा है, तो आप लोग क्लास नहीं देखे तो जाके क्लास को ज़रूर देखना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में आस्क करो। बाकी मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में, तब तक के दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।